Hello guys, one second welcome back to the channel. So guys, आज की इस वीडियो में हम जो यहाँ पर क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं वो करने वाले हैं गाइस 50 से लेकर ओके गाइस, आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं 51 से लेकर 100 तक, ठीक है। लास्ट वीडियो में हमने कवर किए थे 50 तक, 1 से लेकर 50 तक, ठीक है। आगे आपको और दो वीडियो मिलेंगी जिसमें मैं आपको मैंने कहा कि पूरा 200 क्वेश्चन आपको करवा दूंगा। पहले भी बहुत सारे क्वेश्चन के आपको ड्रिल करवा चुका हूँ। अब देखिए गाइस, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है आपसे, vertical blocks in a table is known as. एक टेबल में जो वर्टिकल ब्लॉक होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन है रो, कॉलम, सेल, रूम और शीट, ठीक है। तो मैं आपको अभी यहाँ पे लिए चलता हूँ गाइस एक्सेल शीट पे, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि ये जो यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये देखिए चीज गाइस, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि A B C D E F G. उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिखा दूं, अभी ये शो नहीं होगा गाइस, थोड़ा सा कोशिश करता हूँ लेकिन नहीं होगा। और लेकिन इस तरफ से जो आपको लिखे होंगे, इस तरफ से नीचे की तरफ लिखे होते हैं 1 2 3 4 करके लिखा होता है, ठीक है। अभी एक्सेल शीट आपने गाइस देख ली, अब हम चलते हैं सीधा ही अपने क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर देखते हैं रो और कॉलम, ठीक है। वर्टिकल ब्लॉक क्या होते हैं और यहाँ पर हमारे पास कॉलम क्या होते हैं, सेल क्या होते हैं। एक बार फिर चलिए गाइस आपको दिखा देता हूं मैं आपके वर्टिकल कॉलम, ठीक है। जो आप देख रहे हैं ना ये ए बी सी डी, ये क्या है आपकी, ये क्या है, ये कॉलम है, ये भी कॉलम है, ये भी कॉलम है, ये भी कॉलम है, ये भी कॉलम है। अब जो गाइस ये जो है ए फिर बी फिर सी फिर डी, इस तरह से जो आपका ये चल रहा है ना गाइस, ये आपकी क्या है गाइस, ये आपकी रोज हैं। और जो नीचे की तरफ ये गाइस आ रही हैं ये हमारे क्या है, कॉलम्स हैं, ठीक है। जो नीचे की तरफ ये आ रहा है ना, ठीक है, मैं आपको इसको नीचे की तरफ, नीचे की तरफ लेके आता हूँ। ये देखिए ये नीचे की तरफ आएगा, ये नीचे की तरफ आएगा, सारी हमारी क्या होंगी, रोज होंगी, ठीक है। इसके बाद अब गाइस जो यहाँ पे आप देख रहे होंगे जहां पर हम कुछ टाइप कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ जे के एस एस बी, ठीक है। अब जहां पर मैं टाइप कर रहा हूं इसे गाइस हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हम सेल, ठीक है। अब जो ये पूरी यहां पर आपको शो हो रही है, ये पूरी चीज गाइस हमारे पास क्या है, ये है हमारे पास शीट। ये पूरा क्या है हमारे पास यहां पर शीट, ठीक है। I think guys ये क्वेश्चन आपको ये क्लियर हो चुका है। चलते हैं अपने क्वेश्चन के स्क्रीन पे। तो गाइस क्वेश्चन का जो आंसर है हमारे पास that is option number 2, vertical block जो होते हैं इसे हम कहते हैं कॉलम, और जो हमारे पास इस तरह से ब्लॉक होते हैं हॉरिजॉन्टल, इन्हें हम क्या कहते हैं, हॉरिजॉन्टल ब्लॉक कहते हैं, इसे हम बोलते हैं रो। सेल मैंने आपको बता दिया, शीट भी आपको मैंने बता दिया, ठीक है गाइस। अब बढ़ते हैं अगले वाले क्वेश्चन की तरफ गाइस। अगला वाला क्वेश्चन देखिए क्या है, यहां पे पूछा गया है आपसे कि guide A G U I D, अब ये है कि ये बताया हुआ है क्वेश्चन में कि 128 बिट का यानी कि 16 बाइट का एक नंबर होता है, ठीक है, 16 बाइट का नंबर होता है जिसको सॉफ्टवेयर प्रोग्राम यूज करता है किसके लिए, डेटा के जो डेटा ऑब्जेक्ट है हमारे पास उसकी लोकेशन को आइडेंटिफाई करने के लिए यूनिकली, ठीक है। अब देखिए आपको मैंने कहा था 16 बाइट का मतलब कि 128 बिट हो गया। आप गाइस आप लगा सकते हैं अंदाजा कि 1 बिट, ठीक है, ठीक है, 1 Byte is equal to eight bits, ठीक है। तो 16 बाइट है तो 8 बिट्स होंगी एक में, तो ये कितना जाएगा 128 बिट्स गाइस यहाँ पर हो जाएँगी, ठीक है। अब यहाँ पर बोला है गाइड जो है सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जिसको मतलब डेटा के ऑब्जेक्ट की लोकेशन को आइडेंटिफाई करने के लिए इसको यूज किया जाता है। अब ये GUID की फुल फॉर्म है क्या guys? Graphical user identifier, globally unique identifier, globally unique internet, globally user identifier, none of these. So guys इसका जो आंसर है that is globally unique identifier इस क्वेश्चन का हमारे पास आंसर है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले वाले क्वेश्चन की तरफ। तो गाइस देखिए ये क्वेश्चन है, तो यहाँ पे पूछा क्या गया है आपसे, थोड़ा सा क्वेश्चन ऊपर चला गया, हाँ, which among the following is a chat program, chat तो पता है सब करते हैं, that lets user communicate in real time, जिसमें यूजर जो हैं रियल टाइम में कम्युनिकेट कर सकते हैं, ठीक है। उस चैट प्रोग्राम का आपको नाम बताना है। WhatsApp, Google chat, Google plus, instant messaging, और लास्ट ऑप्शन अगर आपको शो नहीं हो रहा है मैं यहां पे लिख देता हूं गूगल मेल, ठीक है। तो गाइस इंस्टेंट मैसेजिंग जो है यहाँ पे इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। इंस्टेंट मैसेजिंग में क्या होता है, ये रियल टाइम में हम कम्युनिकेट करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए गाइस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा चुका है पहले। वो सॉफ्टवेयर जो आपके कंप्यूटर की नॉर्मल फंक्शनिंग होती है उसको डिसरप्ट कर देता है, उसको डिसरप्ट कर देता है, उसे हम क्या बोलते हैं? Malware, virus, hacker, Trojan horse या none of the above. So guys उसे हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, पहले इनके बारे में जान लेते हैं। मैलवेयर आपको पता है कि बहुत खतरनाक चीज होती है, अगर आपके ए-, एक बार आपके फोन में घुस गया तो आपकी कंप्यूटर की फंक्शनिंग को डिसरप्ट कर देता है। तो गाइस इसका आंसर तो ये होगा मालवेयर होगा, ठीक है। अब वायरस ये किसकी टाइप्स हैं, ठीक है, वायरस हो गया, ट्रोजन हॉर्स हो गया, टाइम बम हो गया, लॉजिक बम हो गया, ये सारी गाइस इसकी क्या है हमारे पास, ये टाइप्स होती हैं, ठीक है। हैकर पता है आपको क्या होता है, जो हैक करने वाला होता है। ट्रोजन हॉर्स क्या है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, I think अभी तक आपके दिमाग में घुस चुका होगा ये क्वेश्चन। तो ट्रोजन हॉर्स क्या होता है, मतलब कि आपको ऐसा लगता है कि ये कोई एक ट्रू एप्लीकेशन है या आपके पास ट्रू मैसेज आया हुआ है, ट्रू ईमेल आई हुई है, तो ऐसा आपको लगता है, लेकिन वो ट्रू बिल्कुल भी नहीं होता है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, अगर कंप्यूटर जो है दूसरे कंप्यूटर के साथ कनेक्ट नहीं हो पा रहा है उसे हम क्या कहते हैं? Communication gap, offline, sleeping mode, switch off mode और बूट मोड। कहते क्या है? कम्युनिकेशन गैप तो ये तो बिल्कुल इससे कोई जुड़ता ही नहीं है। ये ऑफलाइन मोड में जब होगा दूसरे कंप्यूटर से किस तरह कनेक्ट कर पाएगा, बिल्कुल कनेक्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो आंसर जो है यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर टू आंसर है। बाकी ऑप्शन देखिए, स्लीपिंग मोड में क्या होता है, जब आप काम नहीं कर रहे होते उसको स्लीपिंग मोड में लगा देते हैं, ठीक है। स्विच ऑफ मोड यानी कि आप उसको बंद कर देते हैं। बूट मोड जब हम अपने लैपटॉप को या अपने सिस्टम को रिबूट वगैरह करते हैं उसे हम कहते हैं बूट मोड, ठीक है गाइस। अगला क्वेश्चन देखिए, Which among the following is related to remote computing? Remote computing से यहाँ पे क्या चीज जुड़ी हुई है? टेलनेट, रेलनेट, इंटरनेट, एथरनेट या इंट्रानेट, ठीक है। अब इन सब चीजों के बारे में जानते हैं। रेलनेट को छोड़िए, इंटरनेट आपको पता है क्या है। अब देखते हैं यहाँ पे टेलनेट क्या होता है गाइस। टेलनेट क्या होता है? टेलनेट हमारे पास क्या होता है, ये हमारे पीसी के ऊपर रन करता है, ठीक है, हमारे पीसी के ऊपर रन करता है और हमारे पीसी को सर्वर के साथ कनेक्ट करने का काम जो गाइस कौन करता है, ये हमारा टेलनेट ही करता है, ठीक है। और इसमें ऐसा प्रोटोकॉल नेटवर्क यूज किया जाता है, ठीक है, जिसको हम कैसे कैसे स्टार्ट कैसे करते हैं, जो हमारा यूजर नेम होता है और पासवर्ड लगा के इसको हम स्टार्ट करते हैं और हमारे पीसी को सर्वर सर्वर के कनेक्ट कर देता है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे गाइस एथरनेट की, ठीक है। एथरनेट की क्या है, ये एक वायर्ड कंप्यूटर क्या होता है, वायर्ड कंप्यूटर की फैमिली होती है, ठीक है। एथरनेट आपने देखा होगा ना, आपके कंप्यूटर में एक स्लॉट लगा होता है, ठीक है, आपके लैपटॉप होगा, उसके एक साइड में एक इंटरनेट को जोड़ने के लिए क्या होता है, इसमें एक इंटरनेट का कनेक्शन हम वहां पे लगाते हैं। अगर आपके ब्रॉडबैंड कनेक्शन होता है, उसमें एक जगह बनी होती है जो, जो वहां पर लगाते हैं हम उस चीज को, उसे हम बोलते हैं एथरनेट, ठीक है। इसमें आप लोकल एरिया नेटवर्क को, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क को और वाइड एरिया नेटवर्क को आप यहां पर यूज कर सकते हैं एथरनेट के जरिए, ठीक है। ये हो गया हमारा एथरनेट। अब हम बात करेंगे गाइस इंट्रानेट की। इंट्रानेट की क्या होती है, जब आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में, जैसे कंपनी में काम कर रहे हो, वहां पर इजी एक्सेस, यानी कि जितने भी एम्प्लॉयर हैं उनको आपस में इजी, मतलब उनको एक्सेस हो, तो उसके लिए हम इंट्रानेट को यूज करते हैं। इसके बाद गाइस एक और चीज होती है हमारे पास एक्स्ट्रानेट। क्या होती है एक्स्ट्रानेट? क्या होता है, ये हमारे पास प्राइवेट नेटवर्क होता है, ठीक है, जिसको हम पब्लिक टेलीकम्युनिकेशन में यूज करते हैं। कहां पे यूज करते हैं गाइस, याद रखेगा, एक्स्ट्रानेट को हम इसको पब्लिक टेलीकम्युनिकेशन में इसको गाइस यूज करते हैं, ठीक है। और ये हमारे लिए बिजनेस जो इंफॉर्मेशन होती है उसके लिए भी मुफीद होता है, ठीक है। इसके लिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है गाइस हमारे पास टेलीकम्युनिकेशन, सॉरी टेलनेट, ठीक है। रिमोट कंप्यूटिंग के लिए क्या है, टेलनेट यहां पर जरूरी होता है, ठीक है गाइस। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। यहां पर क्वेश्चन है, if you want to insert a chart in your slide, अगर आप अपनी स्लाइड में चार्ट को इंसर्ट करना चाहते हो, यू विल गो टू, आप कहां पर जाओगे गाइस? भैया इंसर्ट करना है आपको, इंसर्ट करने के लिए आप सिंपल इंसर्ट में जाओगे, ना कि आप इन बाकी चीजों में, इसमें भी नहीं जाओगे, इनमें कहीं पर भी नहीं जाओगे, बल्कि आप सीधा इंसर्ट में जाओगे। यहां पे समझाने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। अभी यहां पर समझने वाली बात है, internet service provider ISP that provides, जो मल्टीमीडिया इंटरफेस प्रोवाइड करता है किसको, अवेलेबल सोर्सेज को वो मल्टीमीडिया इंटरफेस शो करता है, उसे हम क्या बोलते हैं? टेलनेट नहीं बोलेंगे, अभी हम इसको समझ चुके हैं। एथरनेट अभी हम समझ चुके हैं क्या होता है। इंटरनेट अभी हम समझ चुके हैं कि इंट्रानेट क्या होता है। तो गाइज ये जब ये सारी चीजें नहीं है, that is world wide web is your right answer, ठीक है। यही एक मल्टीमीडिया इंटरफेस जो है अवेलेबल रिसोर्सेज को प्रोवाइड करती है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, which among the following is known as semiconductor memory. अब हमारे कंप्यूटर में सेमीकंडक्टर मेमोरी यहां पर क्या चीज है, ठीक है। सेमीकंडक्टर मेमोरी क्या है? रोम, एप्रोम, रैम, डी रैम या सी डी रोम। पहले रोम की फुल फॉर्म आनी चाहिए, read only memory, E double E PROM यानी कि इलेक्ट्रॉनिकली इरेजेबल, इसको इलेक्ट्रिक तरीके से इसको इरेज किया जाता है, programmable read only memory, random access memory, dynamic random access memory, C D compact disc, read only memory, ठीक है, ये हो गया। अब यहां पे सेमीकंडक्टर मेमोरी हमारे पास कौन सी है? That is RAM, that is RAM, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, the step by step procedure for executing the task. एक टास्क को स्टेप बाय स्टेप उसको प्रोसीड करना है, किसी टास्क को एग्जीक्यूट करना है, उसे हम क्या बोलते हैं? एग्जीक्यूटिंग। अगर आपने यहाँ पे एग्जीक्यूट देखा है तो एग्जीक्यूशन लगा दिया तो बच्चों क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। Algorithm, access cycle, full cycle, flow chart, flow chart हो नहीं सकता है, ठीक है। अब आप फंस जाओगे साइकिल्स में, साइकिल्स वाला यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं लगाना, उसे हम कहते हैं स्टेप बाय स्टेप जो हमारे टास्क को एग्जीक्यूट करने का जो प्रोसीजर होता है उसे अपन बोलते हैं एल्गोरिदम। क्या बोलते हैं? एल्गोरिदम। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चे, which of the following type of network is highly reliable on phone lines. जो आपकी फोन लाइंस होती हैं इनमें से कौन से टाइप का नेटवर्क जो है उसके लिए रिलायबल होता है? लोकल एरिया नेटवर्क, मेट्रोपॉलिटन, यानी कि जो मेट्रोपॉलिटन, यानी कि जो हमारी मेट्रोपॉलिटन सिटीज होती हैं वहां का network, wide area network, C A N यानी कि कंट्रोलर, ये आपको कहीं मिलेगा नहीं बुक पे, controller area network and T A N tiny area network यानी कि हमारा स्मॉल लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है। अभी इस क्वेश्चन का आंसर हमारे पास क्या होगा? फोन लाइंस पे कौन सा गाइस नेटवर्क चलता है हमारे पास? वाइड एरिया नेटवर्क आपकी फोन पे जो चलता है वाइड एरिया नेटवर्क होता है, क्योंकि नेटवर्क का टावर आपने देखा होगा कितने दूर होता है और फिर भी आपको उसका नेटवर्क वहां पर आ जाता है, ठीक है। ओके गाइस, अगला क्वेश्चन देखिए, maximum number of operating system जो एट ए टाइम आपके कंप्यूटर पे वर्क कर सकते हैं, तो भैया कितने मैक्सिमम नंबर होंगे? One, two, three, four, five. So guys कम से कम आपके ज्यादा से ज्यादा आपके कंप्यूटर में एक ही operating system at a time काम कर सकता है, ठीक है। आंसर इज वन, ठीक है।
अब देखिए इन अ कंप्यूटर, एक कंप्यूटर में स्क्रीन बैकग्राउंड को हम क्या बोलते हैं? जो आपको स्क्रीन में बैकग्राउंड दिखती है उसे अपन क्या बोलते हैं? Screen saver, desktop, background information, software background और वॉलपेपर। वॉलपेपर तो वो होता है जो आप अपने स्क्रीन में कोई फोटो लगाते हो या कोई कुछ लगाते हो, वो हो गया वॉलपेपर। अब सॉफ्टवेयर, यहाँ पे सॉफ्टवेयर की बैकग्राउंड बोली है, आपको यहाँ पे स्क्रीन की बैकग्राउंड पूछी है, तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन, अभी कोई इंफॉर्मेशन तो बोली नहीं है भैया, इसने बोला है कि इसे हम क्या बोलते हैं, तो ये भी कट हो गया। स्क्रीन सेवर, स्क्रीन सेवर भी नहीं होगा, बल्कि यहाँ पर होगा आपका आंसर डेस्कटॉप। अब देखिए ये क्वेश्चन है, which among the following type of computer is rare because of the size and cost of it. अब इसमें से कौन सा टाइप का कंप्यूटर जो है जो उसकी साइज और कॉस्ट से बिल्कुल वो रेयर हो जाता है, सबसे अलग हो जाता है। पहले तो आता है आपके पास यहाँ पर मिनी कंप्यूटर। तो गाइज मिनी कंप्यूटर क्या होता है, ये बहुत साइज में क्या होते हैं बच्चे, साइज में मिनी यानी बिल्कुल छोटे होते हैं और बहुत ही फास्टर होते हैं, और जो इनकी कास्ट होती है बच्चे वो बिल्कुल कम होती है। किससे? मैन फ्रेम कंप्यूटर से, ठीक है। इनिशियली जो है मतलब स्टार्टिंग में क्या होता था, जो मिनी कंप्यूटर जो थे वो बहुत ही कुछ स्पेसिफिक काम करते थे। जैसे कि हमारे पास पहले वो इंजीनियरिंग का काम करते थे, यानी कि computer aided design, C A D full form पूछी जाती है एग्जाम में, कंप्यूटर एडेड डिजाइन का काम करते थे, यानी कि इन कैलकुलेशन में वो काम करते थे, ठीक है। तो अब जो इनका सेंट्रल कंप्यूटर हुआ करता था उसे हम बोलते थे सर्वर, आज भी बोलते हैं सर्वर ही बोलते हैं, ठीक है। इसकी अगर आपको कोई एग्जांपल अगर पूछे तो आपको बोलनी है गाइस, याद रखनी है आई बी एम सेवनटीन, उसके बाद डी ई सी, उसके बाद guys D E C P D P one one one, ठीक है, ये हो गया। उसके पास एच पी नाइन थाउजेंड, ये सारी हमारी क्या है, मिनी कंप्यूटर की है। उसके बाद बच्चे हमारे पास होता है एक सुपर कंप्यूटर, उसके बाद क्या होता है हमारे पास एक सुपर कंप्यूटर। सुपर कंप्यूटर होता है, ये बहुत ही फास्टेस्ट होते हैं और बहुत ही एक्सपेंसिव मशीन्स होती हैं। और गाइस अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाता है इसकी स्पीड किसमें नापी जाती है, एफ एल ओ पी एस, ठीक है, F L O P S. अब इसका फुल फॉर्म क्या है, फ्लोटिंग क्या है guys, floating point, floating point operation per second, ठीक है, याद रखना floating point operation per second इसकी फुल फॉर्म होती है गाइस। तो सुपर, ये जो सुपर कंप्यूटर होते हैं ना, ये बहुत ही हाईली कैलकुलेशन करते हैं और बहुत ही इंटेंसिव टास्क करते हैं। जैसे कि वेदर को आप देखते हो कि कल बारिश होगी नहीं होगी, वेदर को फॉरकास्ट करने का काम भी यही करते हैं, न्यूक्लियर रिसर्च में ये काम करते हैं, ठीक है, और साइंटिफिक रिसर्च जितनी भी होती है लेबोरेटरीज में सभी ये काम हो जाते हैं। अब आपको याद रखना सबसे पहला सुपर कंप्यूटर का नाम क्या था, दैट वाज क्रेवन, यानी कि वर्ल्ड का सुपर कंप्यूटर था जो नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में इसको बनाया गया था, ठीक है। उसके बाद अगर इंडिया का आपसे कोई पूछे तो इंडिया का पहला सुपर कंप्यूटर का नाम क्या था गाइज, परम 8000, ठीक है। आज जो सुपर कंप्यूटर है उसका नाम है गाइज फुगाकू, ठीक है, फुगाकू, ठीक है, ये थोड़ी राइटिंग ठीक नहीं है, ठीक है। फुगाकू, फुगाकू बनाया किसने, कौन सी कंट्री का है, जापान का, ठीक है। अब बात करते हैं गाइस हम थोड़ा यहाँ पर मेन फ्रेम कंप्यूटर की। तो बच्चे मेन फ्रेम कंप्यूटर क्या होता है? मेन फ्रेम कंप्यूटर वो होता है जिसकी जो क्या होती है बच्चे, <coughs> सॉरी, जिसकी क्या होती है, बहुत ज्यादा इंटरनल मेमोरी होती है। जिसकी क्या होती है, बहुत ज्यादा इंटरनल मेमोरी उसकी होती है, मतलब स्टोरेज उसकी बहुत ज्यादा होती है। जैसे मतलब कि हमारे बिजनेस की बैकबोन अगर बोले ना, तो हमारे बिजनेसेस में मेन फ्रेम कंप्यूटर को ही यूज किया जाता है। इसके बाद सर्वर कंप्यूटर, जो मैंने आपको कहा मिनी कंप्यूटर को हम सर्वर कंप्यूटर भी बोलते हैं, ठीक है। अब इसका आंसर क्या है गाइस, इसका आंसर जो होगा हमारे पास मेन फ्रेम कंप्यूटर नहीं होगा, बल्कि सुपर कंप्यूटर ही इसका आंसर हमारे पास होगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन देख लीजिए, Which among the following is the programming language, इनमें से कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में बच्चे यहाँ पर यूज की गई थी, उस लैंग्वेज का नाम आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए बच्चे ऑप्शन है आपके सामने, Fortran, machine language, high level language, low level language और असेंबली लैंग्वेज। बच्चे मैं आपको बताऊंगा कि फर्स्ट जनरेशन जो लैंग्वेज है, ठीक है, वो कौन सी थी guys, that was machine language. Second generation computer में बच्चे हमारे पास कौन सी लैंग्वेज थी, assembly language and high level language, ठीक है। उसके बाद थर्ड जनरेशन जो कंप्यूटर आया बच्चे, उसमें थी हमारी हाई लेवल लैंग्वेज, उनमें आती है हमारी कौन सी, एक तो हमारी आती है फार्मूला ट्रांसलेशन, उसके बाद आती है हमारी कॉमन ओरिएंटेड बिजनेस, बिजनेस की लैंग्वेज होती है हमारे पास, उसके बाद आती है हमारी एल्गोरिथमिक लैंग्वेज, ठीक है, एल्गोल, ये थी हमारी थर्ड जनरेशन की लैंग्वेजेस। उसके बाद बच्चे फोर्थ जनरेशन लैंग्वेज है हमारे पास, वो भी हाई लेवल लैंग्वेज ही है, उनमें आती है बच्चे हमारी कौन सी कौन सी, एक आती है हमारी पास्कल, एक आती है हमारी एडीए, एक आती है हमारे पास बिजनेस की लैंग्वेज 74, एक आती है हमारे पास फोर्ट्रान आईवी, यानी कि 4 से लेकर तो फिफ्थ जनरेशन में बच्चे हमारी कौन सी लैंग्वेज आती है, तो इसमें हमारी आर्टिफिशियल लैंग्वेज आती है, ठीक है बच्चे, ये आपको याद रखना है। अब यहाँ पे पूछा कौन सा है कि फर्स्ट जनरेशन की कौन सी लैंग्वेज है, that was guys machine language. तो यहाँ पे मशीन लैंग्वेज जहां पे आपका ऑप्शन होगा उसे टिक करके आ जाइए एग्जाम में, बिल्कुल आपका क्वेश्चन ठीक हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है स्मार्ट आर्ट। स्मार्ट आर्ट एक ऐसा फीचर है आपके कंप्यूटर का, यानी कि एमएस ऑफिस एप्लीकेशन सूट का कौन सा वर्जन है, ठीक है। अभी सिंपल ऑप्शन है यहाँ पे 2003, 7, 9, 10 और 11। सो गाइस 2007 का ये स्मार्ट आर्ट वर्जन होता है, ठीक है। स्मार्ट आर्ट आया था जो एमएस ऑफिस सूट आया था 2007 का वर्जन का, उसमें था ये, ठीक है। <coughs> सॉरी गाइस, अगला क्वेश्चन देखिए, How many types of semiconductor memory a computer can have its uses for the purpose of storage of information? Information की स्टोरेज के लिए, इंफॉर्मेशन की स्टोरेज के लिए कितने टाइप की जो मेमोरी होती है गाइस हमारे कंप्यूटर में होती है, ठीक है। हमारे कंप्यूटर में स्टोरेज के लिए कितने टाइप की मेमोरी होती है, वो भी कौन सी वाली मेमोरी गाइस, सेमीकंडक्टर मेमोरीज। तो ऑप्शन है आपके पास यहाँ पर 2, 2, 3, 4, 5, ठीक है। दूसरे ऑप्शन भी है 4, 5 और मोर देन 5, तो गाइस कितने टाइप की सेमी कंडक्टर मेमोरी जो होती है अपन के पास, इसका जो आंसर है आपके पास दैट इज टू, दो टाइप की सेमीकंडक्टर मेमोरी आपके पास होती है। ठीक है गाइस, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। गाइस ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप कोई भी चीज, if you are not able to download something from a website, अगर आप वेबसाइट से कुछ भी डाउनलोड नहीं कर पा रहे हो ट्रैफिक की वजह से, यानी कि ट्रैफिक ये वाला ट्रैफिक नहीं जो गाड़ियां चलती हैं, बल्कि ज्यादा लोग जहां पर पहुंच जाते हैं, अगर आप वहां पर नहीं पहुंच, उसे हम क्या बोलते हैं, ठीक है, denial of service attack, malware attack, spyware attack, ransomware attack और एडवेयर अटैक। अब देखिए यहां पर होता क्या है, मान लीजिए आप कोई एसएससी का फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है, या जेकेएसएसबी का फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है, आपको पता है कि लास्ट वाले दिन ना वो साइट बंद क्यों हो जाती है, चलती क्यों नहीं है, खुलती क्यों नहीं है, बोलती है यार साइट बड़ी अभी वीक है, क्यों होती है? वो होता है गाइस हमारे पास जब ज्यादा ट्रैफिक यहाँ बढ़ जाता है भैया, लास्ट वाले दिन बड़े लोग फॉर्म भरते हैं, बोलते हैं लास्ट दिन भरेंगे, लास्ट दिन भरेंगे, उस दिन क्या हो जाता है, ज्यादा ट्रैफिक इन वेबसाइट्स पर जाता है और वेबसाइट बिल्कुल काम करना बंद कर देती है, उसे हम बोलते हैं डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक। ठीक है, तो मैलवेयर अटैक तो पता है आपको क्या होता है। स्पाईवेयर अटैक, स्पाई क्या होता है बच्चे, जासूस होता है, ठीक है, यानी कि आपके हर एक चीज पे नजर रखता है, आप कौन सी साइट पे जा रहे हो, आप कौन सा, यानी कि आप कौन सा कार्ड यूज कर रहे हो, कार्ड का पिन क्या यूज कर रहे हो, वो सारा आपको ये स्पाईवेयर देखता है। उसका रैंसमवेयर अटैक क्या होता है, ये भी ऐसा ही काम करता है, आपके डेटा को चुरा लेता है, फिर आपसे फिरौती, फिर आपसे क्या करता है, फिरौती मांगता है कि हमें इतना पैसा दो, ये करो, ठीक है, हम आपको फिर ये आपका डेटा वापस दे देंगे, ठीक है। एडवेयर क्या होता है, आपने देखा होगा कि एडवर्टीजमेंट जो आपकी, आपकी नोटिफिकेशन आती है आपको, या जो आप कभी-कभी आपकी स्क्रीन पे पॉपअप आ जाता है कि ये नोटिफिकेशन है, ठीक है, उसे हम बोलते हैं एडवेयर अटैक। तो गाइस आंसर वन इज आपकी ओर, आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। अब, अब गाइस अगला क्वेश्चन देखिए, आप पूछा है कि जो सिंगल लेयर ब्लू रे डिस्क होती है, ठीक है, सिंगल लेयर ब्लू रे डिस्क, पूछा क्या है, सिंगल लेयर ब्लू रे डिस्क की हमारे पास क्या कैपेसिटी होती है, मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी होती है, 50 गीगाबाइट, 75 गीगाबाइट, 60 गीगाबाइट, 25 गीगाबाइट और 40 गीगाबाइट। सो गाइस जो मैक्सिमम कैपेसिटी होती है सिंगल लेयर ब्लू रे डिस्क की, दैट इज 25 जीबी, यानी कि गीगाबाइट। अब गाइस पता होना चाहिए आपको कि ब्लू रे डिस्क होती क्या है। ये एक ऐसा हमारे पास ऑप्टिकल स्टोरेज, ऑप्टिकल डिस्क है हमारे पास, स्टोरेज को मतलब कि स्टोरेज के लिए स्टोरेज मीडियम है ऐसा, जिससे हम क्या करते हैं, हमारे डेटा को नॉर्मली डीवीडी फॉर्मेट में, किस फॉर्मेट में याद रखेगा, डीवीडी फॉर्मेट में उसको हम क्या कर सकते हैं, रिकैप्चर कर सकते हैं, ठीक है। इसमें से हमारे पास क्या होती है, 25 गीगाबाइट, यानी कि पूरा इसको हम अप्रॉक्सीमेट 35 बोलते हैं, ऐसे होती है 23.31 गीगाबाइट का इसमें क्या होता है, पर लेयर में इसका इतना होता है, ठीक है। चलिए गाइस चलते हैं आगे। अब अब गाइस अगला क्वेश्चन है आपके सामने, पूछा गया है कि लॉजिक गेट्स कितने होते हैं हमारे पास, बेसिक लॉजिक गेट्स हमारे पास कितने होते हैं? Five, seven, nine, eight, eleven. So guys हमारे पास टोटल सेवन लॉजिक गेट होते हैं। कितने होते हैं? ऑप्शन बी आपका सही आंसर है। अब होते कौन से पता होना चाहिए आपको वो। सबसे पहले और, ठीक है, एंड, एक्सॉर, नॉर, उसके बाद होता है गाइस हमारे पास नैंड, नॉट. कितने हो गए? One, two, three, four, five, six. और गाइस इसके बाद होता है हमारे पास नॉर हो गया, नहीं हुआ, एन ओ और, ठीक है। ये क्या होते हैं हमारे पास? सेवन हमारे पास लॉजिक गेट्स होते हैं, इनके नाम आपको याद रखने हैं, ठीक है गाइस। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ये तो पता ही आपको कि फर्स्ट सुपर कंप्यूटर जो है सी डैक ने बनाया था, उसका नाम क्या था? कॉलर बैसन, ये बिल्कुल नहीं था गाइस, इसका नाम था हमारे पास परम 8000। तो सी डैक की फुल फॉर्म आपको गाइस याद रखनी है, जो कि आपके एग्जाम में पूछी जाती है, centre for development of advanced computing, ठीक है। तो ये कब बनाया गया था? ये बनाया गया था 1988 में सी डैक की स्टेब्लिशमेंट करी गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, जो एंड्रॉइड 10.0 है जो गूगल के द्वारा यहाँ पे डेवलप किया गया है, उसका नाम क्या है? पाई, किटकैट, नोगात, एंड्रॉइड क्यू या जेली बीन। सो गाइस इसका आंसर जो है हमारे पास एंड्रॉइड क्यू है, ठीक है। अब गाइस अगला क्वेश्चन देखिए, who which among the following counting device, इनमें से कौन सी काउंटिंग डिवाइस है जिसको यहाँ पे चाइना में इसको डेवलप किया गया था और जिसमें रेक्टेंगुलर वुडन फ्रेम लगे होते हैं और इसके ऊपर बीड्स होती हैं, ठीक है, दाने जैसे लगे होते हैं, जैसे कि आपने वो देखा होगा गाइस, क्या बोलते हैं उसे हम, बीड्स, जो आपकी माला होती है उसमें, उसमें जो दाने लगे होते हैं, ठीक है। अब देखिए ऐसा सिस्टम है वुडन फ्रेम में होता है, इस तरह से कुछ होता है, ये मैं आपको यहाँ पे बनाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पे इस तरह से लगा होता है, ठीक है, इसमें कुछ ये इस तरह की बीड्स लगी होती है, ठीक है। अब ये है क्या चीज, इसे हम बोलते क्या है? पंच्ड कार्ड सिस्टम बोलते हैं, नेपायर्स बोन बोलते हैं, एबैकस बोलते हैं, पैस्केलाइन बोलते हैं या मार्क वन कंप्यूटर बोलते हैं। तो इसे हम बोलते हैं एबैकस। आज ही बच्चों को ये सिखाया जाता है, जिसमें से बच्चों को एडिशन और सब्ट्रैक्शन जो है बहुत तेजी से बच्चों को सिखाई जाती है, ठीक है। तो याद रखना इसको चाइना ने 1602 में बनाया था। कब बनाया था? चाइना ने 1602 में बनाया था। सिर्फ एडिशन और सब्ट्रैक्शन की परफॉर्मेंस के लिए इसको गाइस यूज किया जाता है, ठीक है। अगर एबैकस की एक और भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, यह है क्या? It is first mechanical calculating device. First mechanical calculating device कौन सी है guys? That is your abacus, ठीक है। उसके बाद आता है हमारे पास नेपायर बून्स, ये सोलह सौ सतारह में बनाया गया था, ठीक है। ये मल्टीप्लिकेशन के लिए इसको नेपायर बून्स को यहाँ पर यूज किया गया था। अब यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी जो यूज होती है इसमें नेपायर बून्स में, ठीक है, इसमें जो टेक्नोलॉजी कैलकुलेशन की टेक्नोलॉजी यूज होती है उसे हम बोलते हैं रैप्डोलोजिया, ठीक है, रैप्डोलोगिया इसको हम यहाँ पर बोलते हैं। उसके बाद आता है गाइज हमारे पास पैस्केलाइन कंप्यूटर, जो आता है हमारे पास सोलह सौ बतालीस में, तो इसको बनाते हैं, बनाने वाले हैं गाइज इसके ब्लाइज पैस्कल, ठीक है। इसको हम फर्स्ट मैकेनिकल एडिंग मशीन भी बोलते हैं, याद रखना फर्स्ट मैकेनिकल एडिंग मशीन कौन सी है guys, that is your Pascaline, ठीक है, जो बनाई है ब्लाइज पैस्कल ने। इसमें भी एडिशन और सब्ट्रैक्शन को यहाँ पर किया जाता था, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पर आता है हमारे पास पंच्ड मार्क सिस्टम, ठीक है। यहाँ पर क्या, क्या होता था कि क्या बोलते हैं, पंच्ड कार्ड सिस्टम। तो गाइज अब चलते हैं अगले वाले क्वेश्चन पर, गाइज इतना ही आपको याद रखना है इस क्वेश्चन में। Which, uh, of the following printer work by melting the solid ink that applies images to the, आपके जो पेपर है उस पर जो इंक वगैरह क्या करता है, सॉलिड इंक यहाँ पे मेल्ट करता है और आपके पेपर में वो इमेज तैयार करता है, उसे हम क्या बोलते हैं? Impact printer, non impact printer, solid printer, LED printer या प्लॉटर, उसे हम बोलते क्या हैं? सो गाइस उसे हम बोलते हैं, यहाँ पे बोला भी है इन्होंने कि सॉलिड इंक यहाँ पर उसके ऊपर अप्लाई कर, करता है, that is your solid ink printer, ठीक है। अब आपको इंपैक्ट प्रिंटर जो यहाँ पे याद रखने हैं, आपको ये पता होना चाहिए कि आपके इंपैक्ट प्रिंटर कौन से कौन से हैं। इसके लिए गाइस मैंने आपके लिए एक ट्रिक बनाई है, आप उसे याद, याद रख सकते हैं। इसके लिए इंपैक्ट प्रिंटर के लिए एल ट्रिपल डी, ठीक है, एल से हो गया line printer, daisy wheel printer, dot matrix printer and guys drum printer, ठीक है। ये हो गया इंपैक्ट प्रिंटर के लिए। तो नॉन इंपैक्ट प्रिंटर के लिए आईलिट्स, बच्चे आईलेट करते हैं ना, आईलेट रख लो याद, ठीक है। अब आई से क्या हो गया इंकजेट प्रिंटर, एल से क्या हो गया लेजर प्रिंटर, ई से क्या हो गया इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिंटर, ई से क्या हो गया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रिंटर एंड टी से क्या हो गया थर्मल प्रिंटर। ये क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं फ्रीक्वेंटली, आपने ये याद रखने हैं, ठीक है गाइस। चलिए चलते हैं आगे। तो गाइस ये जो हमारे पास प्लॉटर जो होता है ना, प्लॉटर भी हमारे पास दो किस्म के होते हैं, एक होता है हमारे पास फ्लैट बेड प्लॉटर, प्लॉटर, दूसरा होता है हमारे पास ड्रम प्लॉटर, ठीक है गाइस। चलिए चलते हैं अगले वाले क्वेश्चन की तरफ। बायोस क्या होता है? What is BIOS? Basic input output system, ये क्या चीज है? मैंने आंसर बता दिया इसका आपको, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, यानी कि आपका option one is your right answer. अब ये बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम होता क्या है, ठीक है, ये ऐसा फर्मवेयर होता है, ठीक है, ऐसा फर्मवेयर होता है जो हमारा, जब हम अपने सिस्टम को ऑन करते हैं ना, उसमें जो हार्डवेयर की इनिशियलाइजेशन होती है, क्या होती है, जब हार्डवेयर आपका शुरू होता है, जब हम बूटिंग करते हैं, यानी कि स्टार्टअप करते हैं, अपने प्रोसेस को ऑन करते हैं, ठीक है, उसमें ये मदद करता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। इसका इतना आपको याद रखना है। अब बच्चों अगला क्वेश्चन देखिए, Control plus Y in M S Excel और एम एस वर्ड में काम क्या होता है? सेल को डिलीट करना नहीं, डेटा को क्लियर करना नहीं, फ़ंक्शन को डिवाइड करना नहीं, टेक्स्ट को बोल्ड करना नहीं। अब बचा क्या? रीडू। ठीक है, अब इसके साथ में एक और भी आपको याद रखना है, कंट्रोल प्लस जेड, इससे क्या होता है? अंडू। अब मतलब क्या है समझिएगा बच्चे यहाँ से आराम से। देखिए मैंने यहाँ पे लिखा जे के एस एस बी लिखा मैंने। अब मुझे लगा कि मुझे यहाँ पर ये नहीं लिखना चाहिए था, मुझे यहाँ पर ये नहीं लिखना चाहिए था, तो मैंने क्या प्रेस कर दिया, कंट्रोल प्लस जेड प्रेस किया तो ये हट गया। ठीक है, कंट्रोल प्लस जेड प्लस किया, ये हट गया। फिर बाद में मुझे लगा कि नहीं यार ये ठीक था, मुझे फिर से इसको यहाँ पर लाना है, लिखने के बजाय मुझे डायरेक्टली इस चीज़ को यहाँ पर लाना है, या मैंने कोई लाइन डिलीट की है उसको अंडू किया है तो उसको मैंने रीडू करना है, फिर से मुझे वो लाइन वहां पर वापस लानी है। तो मैं क्या प्रेस करूंगा गाइज, अगर मैं यहाँ पर प्रेस करूंगा कंट्रोल प्लस वाई तो फिर से ये यहाँ पर जे के एस एस बी जो अंडू हुआ था वो रीडू हो जाएगा। ठीक है गाइज, समझ गया अंडू एंड रीडू को। चलिए बच्चे अब अगला क्वेश्चन देखिए, इंकजेट प्रिंटर एक किसकी एग्जाम्पल है? मैंने अभी आपसे कहा था इंपैक्ट प्रिंटर की, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की, band printer, drum printer, chain printer. तो गाइज यहां पर इंकजेट प्रिंटर जो है ये हमारे पास किसकी एग्जांपल है? इंपैक्ट प्रिंटर की है, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की। अभी आपसे मैंने बताया है कि इंपैक्ट प्रिंटर को आपने किस तरह से याद रखना है गाइज, एल ट्रिपल डी। ठीक है, अब इंपैक्ट में कहीं पे आई आ रहा है, बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, तो गाइज यहां पर ये इंकजेट प्रिंटर कहां पे होता है, I L double E T. ठीक है, यहां पे आ गया आई, यानी कि इंकजेट प्रिंटर। चलिए बच्चे यहाँ पे देखिए, which among the following store data, आपके जो data of frequently used information from main memory, जो आपकी मैन मेमोरी से डेटा को फ्रीक्वेंटली यूज करता है उसे हम क्या बोलते हैं? Hard disk, RAM, ROM, cache memory या प्राइमरी मेमोरी। तो इसका जो आंसर है वो है कैशे मेमोरी। तो कैशे मेमोरी क्या होती है ये बता दूं आपको, रैम और आपके सीपीयू के बीच में आपके सीपीयू की जो स्पीड होती है ना उसको फास्टर करता है। ठीक है, उसको फास्टर करता है, यानी कि दो एमबी का ये होता है, ठीक है, उसको फास्टर करता है, हम रैम और सीपीयू के बीच में होता है और हमारा सीपीयू की जो स्पीड है प्रोसेसिंग को फास्टर करता है। ठीक है, बहुत ही ये फास्ट मेमोरी होती है हमारे पास। अब बच्चे अगला क्वेश्चन है, स्कूल की लेबोरेटरी में आप कौन सा यहाँ पे नेटवर्क यूज करते हो? कैन, अभी आपसे मैंने कहा पैन, प्राइवेट एरिया नेटवर्क, उसके बाद LAN local area network, WAN wide area network, MAN metropolitan area network. ठीक है, अब कैन की फुल फॉर्म क्या है? Controller area network. So guys अपने स्कूल में कौन सा करोगे? लोकल एरिया भैया, लोकल एरिया नेटवर्क आप वहां पर यूज करोगे। तो गाइस अगला क्वेश्चन देखिए, if you want your computer at to start at the stage in which it was turned off, अगर जैसे कि आप कोई काम कर रहे थे, आपने उसको ऑफ कर दिया, ठीक है, टर्न ऑफ कर दिया। तो अब you have to put it on. अगर क्या चाहते हो कि आप कोई काम कर रहे हो, कुछ काम पड़ गया, बाहर चले गए, ठीक है, मान लीजिए आप एबीसी कोई प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे, ठीक है, तो आप इस पे काम कर रहे थे, कोई दूसरा काम पड़ गया, आपने इसको बाद में जब बोलना है कि मैं इसके आगे इस काम को कंटिन्यू करना है, तो आपने क्या कर दिया, अब आप कंप्यूटर को कौन से मोड पे रखोगे, दूसरा काम करने जाओगे, उसके बाद जब आप कंप्यूटर को ऑन करोगे तो सेम आप इस प्रोजेक्ट पे ही काम करोगे। एक्सेस मोड नहीं होता है, एड्रेस मोड भी नहीं होता है, ये होता है गाइस हमारे पास हाइबरनेट मोड, ठीक है, आप इसको हाइबरनेट मोड पर रख सकते हो, उसके बाद आप आकर इसको सेम प्रोजेक्ट पे आप काम दोबारा स्टार्ट कर सकते हो। तो ये दोनों ऑप्शन भी नहीं होंगे, ठीक है। स्विच ऑफ मोड तो पता है आपको क्या होता है कि बिल्कुल उसको बंद कर देना। चलिए, in case of computer which type of menu will show further sub choices, ठीक है, मतलब कौन से, मतलब जब कंप्यूटर में आप कौन सा मेन्यू यहां पर ये क्लिक करोगे आपके पास और सब चॉइसेस आएंगी। अब यहां पर मैं समझाने की आपको कोशिश करूंगा, ठीक है, एक बार मैं आपको मैन स्क्रीन पे ले चलता हूं। अब देखिए गाइस मैंने यहां पर क्लिक किया, ठीक है, अब देखिए मैंने यहां पर ये प्रेस किया, ये देखो यहां पर ये आ गया। अब फिर मैंने यहां पर ये प्रेस किया, मुझे ये आ गया। तो पुल डाउन क्या कर रहा हूं इसको मैं, इसके ओल्ड इसको नीचे की तरफ और कर रहा हूं तो ये मेरे को और आगे तरफ आ रहा है। जैसे कि मैंने ये प्रेस किया मेरे को ये आ रहा है, ये प्रेस किया मेरे को ये ये सब चीजें यहां पर आ रही हैं, ठीक है बच्चे। ये होता है हमारे पास कौन सा, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं पुल डाउन। क्या कहते हैं इसे हम, पुल डाउन, ठीक है। आज मैं आपको समझा भी रहा हूं, साथ साथ में दिखा भी रहा हूं। आई होप कि गाइस अच्छे से आपको ये क्वेश्चंस क्लियर हो जाएं। देखो जो दिखाने की चीज होगी ना वो मैं आपको दिखा दूंगा। चलिए, which is the program on your computer, आपके कंप्यूटर पे कौन सा प्रोग्राम है जो आपको जेन्युइन लगता है, आपको लगता है कि जेन्युइन एप्लीकेशन है, लेकिन एक्चुअली वो आपका एक एग्जीक्यूटेबल ऐसा प्रोग्राम होता है आपके सिस्टम को डैमेज करता है, ठीक है। Trojan horse, Sunday, cascade, car at least का ये सारे बिल्कुल भी नहीं है। ट्रोजन हॉर्स अभी मैंने आपसे ऊपर डिस्कस किया था, ये वही है। अब देखिए यहां पर डेटाबेस आपका जो होता है, कौन सा फीचर आपको अलाउ करेगा कि आप किसी भी रिकॉर्ड को उसमें सर्च करो। किसी भी रिकॉर्ड को सर्च करने के लिए आपको बच्चे वहां पे या क्या प्रेस करना पड़ेगा, आपको वहां पे क्वेरी जो वहां पे क्या होगा फीचर होगा उसको प्रेस करना पड़ेगा, उसको क्लिक करना पड़ेगा, उसमें जाकर आप सर्च कर सकते हैं कि आपने कौन सा रिकॉर्ड ढूंढना है, आप क्वेरी में जाकर ढूंढ सकते हैं। अब बच्चे यहाँ पर ये देखिए अगला क्वेश्चन कि कौन सा यहाँ पे किस चीज को अपन यूज करते हैं किसके लिए, to check whether the user of website has access the content but it works usually invisibly. अब देखिए use to check whether the user of the website, जो वेबसाइट पे यूजर आया है उसने कंटेंट को, उसको कंटेंट मिला है या नहीं मिला है, ठीक है, हमें पता नहीं चलता है, लेकिन वो इनविजिबली वर्क करता है। वेबसाइट तो नहीं होता भैया, वेबसाइट पे हम काम कर रहे हैं, वेबसाइट पे हमने कंटेंट देखना है तो वेबसाइट कैसे बताएगी। वेब क्रॉलर क्या होता है, वेब क्रॉलर मैं आपको बताता हूं कि वेब क्रॉलर क्या होता है। मान लीजिए आपने कोई साइट यहां पर लगाई W W W dot मान लीजिए जे के बोस डॉट कॉम आपने लगाई, ठीक है, डॉट इन होती है, ये लगाई। अब बच्चे आपने ये साइट तो प्रेस कर दी, अब इस साइट को ढूँढने का काम कौन करता है? इस साइट को ढूँढने का काम करता है आपका वेब क्रॉलर। तो वेब पेज तो आपको पता है कि वेब पेज क्या होता है। तो गाइस अब ऑप्शन, ऑप्शन बचता है आपके सामने एक एक, उसे बोलते हैं वेब बीकन। वेब बीकन ही ये सारा काम करता है कि आपने कंटेंट को एक्सेस किया है, आप कंटेंट तक पहुँचे हैं नहीं पहुँचे, ये सारा काम वेब बीकन करता है। अब गाइस एक क्वेश्चन आप और देख लीजिए कि आपका जो OSI मॉडल होता है, ठीक है, क्या होता है OSI मॉडल जो होता है उसमें कितनी लेयर्स हमारे पास होती हैं। ऑप्शन है बच्चे आपके सामने सेवन, सिक्स, एट, फाइव और फोर। ये हमारे सिलेबस में नहीं था इसलिए मैं आपको ये डिटेल में नहीं पढ़ाया है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा इसके बारे में आपको बता दूँगा कि OSI मॉडल होता क्या है, ठीक है। OSI मॉडल क्या होता है गाइस, सबसे पहले OSI की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। OSI की फुल फॉर्म होती है ओपन सिस्टम इंटर कनेक्शन, ठीक है, ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन इसकी फुल फॉर्म होती है। तो इसकी जो लेयर्स होती हैं बच्चे वो होती हैं सेवन। तो ऑप्शन वन आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। ये एक ऐसा स्टैंडर्ड होता है, ठीक है, एक स्टैंडर्ड रेफरेंस मॉडल होता है हमारे कम्युनिकेशन के लिए, जिससे कि दो एंड यूजर होते हैं ना, एक यूजर ये है, एक दूसरा यूजर है, इन दूसरों इन, इन दोनों यूजर के बीच में जो क्या होता है हमारे पास कम्युनिकेशन जो होता है वो ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन से ही होता है, ठीक है। इसकी कितनी लेयर्स हैं गाइस, वो हमारे पास सेवन लेयर्स हैं। तो उन सेवन लेयर्स के बारे में आपको थोड़ा सा थोड़ा सा मैं यहाँ पे बता दूँ, ठीक है। तो पहले गाइस होती है हमारे पास एप्लीकेशन लेयर, कौन सी गाइस, एप्लीकेशन लेयर। उसके बाद होती है हमारे पास प्रेजेंटेशन, ठीक है, प्रेजेंटेशन लेयर। उसके बाद होती है गाइस हमारे पास एक यहाँ पे सेशन लेयर, फिर होती है हमारे पास ट्रांसपोर्ट लेयर, फिर होती है हमारे पास नेटवर्क लेयर। हो गए बच्चे पाँच, ठीक है। इसके बाद होती है हमारे पास डेटा लिंक लेयर, फिर होता है हमारे पास फिजिकल लेयर, ठीक है। ये सात लेयर्स में होते हैं जो मैंने आपसे आप, आपको मैंने बता दी। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अब यहाँ पे सेवन लेयर तो होती है ओएसआई मॉडल में, ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन में। तो एस का क्या मतलब होता है, अभी मैंने आपसे ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन की मैंने बात की, तो एस मींस सिस्टम्स, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, what are the program which can replicate themselves, ठीक है, वो अपने आप की और कॉपीज यहाँ पर बनाते हैं और उसी उसी टाइम आपकी जो हार्ड ड्राइव की जो आ, क्या होती है उसकी टाइमिंग को, उसकी प्रोसेसिंग को स्लो कर देती है, ठीक है। आपके हार्ड ड्राइव को बिल्कुल स्लो कर देती है। क्यों? उसमें वो स्पेस को कंज्यूम कर लेती है। उसे हम क्या बोलते हैं? कंप्यूटर वॉर्म्स बोलते हैं, computer memory, computer space, computer software, computer firewall. देखिए बच्चे, कंप्यूटर मेमोरी तो यहाँ पे इसमें तो अपनी जो स्पेस है वो कंज्यूम तो करेगी, ये भी ठीक है। कंप्यूटर स्पेस भी होगा, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर भी अपनी यहाँ पे मेमोरी कंज्यूम करेगा, फायरवॉल भी कंज्यूम करेगा, लेकिन अपने आप को जो बच्चा यहाँ पे रेप्लिकेट करेगा वो सिर्फ वॉर्म ही करता है। कंप्यूटर वॉर्म अपने आप को रेप्लिकेट करता है और आपके सिस्टम की प्रोसेसिंग को स्लो कर देता है। अब बच्चे यहाँ पे समझने वाली बात है, इसको अच्छे से समझना जो यहाँ पे समझाऊँगा आपको मैं, ठीक है। नेम द डिवाइस, अब आपको उस डिवाइस का नाम बताना है which is used for directing and dispatching data packet between various network. आपके अलग-अलग नेटवर्क्स में यहाँ पे क्या करता है, डिवाइस को क्या करता है, आपको उस डिवाइस का नाम बताना है जो डायरेक्ट करता है और डिस्पैच करता है डेटा पैकेट को अलग-अलग नेटवर्क्स में। Hub, switch, router, repeater और सिग्नल। तो गाइस इसका जो आंसर है दैट इज योर राउटर, ठीक है। अब थोड़ा सा मैं आपको हब के बारे में बता दूँ, ठीक है। ये भी हमारे एक किसकी तरह होता है, पहले हम बात करते हैं यहाँ पे रिपीटर की, ठीक है। रिपीटर यहाँ पे दिया हुआ है ना, तो गाइस बच्चे ये रिपीटर क्या होता है, हमारी नेटवर्किंग, ये हमारी नेटवर्किंग डिवाइस, ये सारी हमारी क्या है, नेटवर्किंग डिवाइसेस हैं। पहले हम बात करते हैं बच्चे यहाँ पे रिपीटर की। ये क्या होती है, एक ऐसी डिवाइस होती है जो अभी हमने बात किया ना ऊपर ओएसआई मॉडल जो होता है, सिर्फ उसकी एप्लीकेशन जो हमारी फिजिकल लेयर होती है उसके ऊपर काम करता है, ठीक है। इसके हमारे पास क्या होते हैं, दो इसमें पोर्ट लगे होते हैं, इतना आपको नहीं जाना है, ठीक है। ये रिपीटर है। उसके बाद ये भी गाइस क्या होता है, इसमें सिर्फ हमारे पास रिपीटर में दो पोर्ट होते हैं। क्या होते हैं, रिपीटर में दो पोर्ट होते हैं। लेकिन बच्चे हब में क्या होता है हमारे पास, हब भी हमारा रिपीटर की तरफ ही होता है, लेकिन इसमें क्या होते हैं, मल्टीपल क्या होते हैं, मल्टीपल पोर्ट्स होते हैं। इसमें क्या होते हैं, मल्टीपल पोर्ट्स होते हैं, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे बच्चे यहाँ पर हम स्विच की। तो बच्चे स्विच क्या होता है, ये एक छोटी सी हार्डवेयर डिवाइस होती है जो मल्टीपल किसको है, जो क्या करती है हमारे पास मल्टीपल, क्या मल्टीपल, जो यहाँ पर मल्टीपल कंप्यूटर्स को ज्वाइन करती है एक लोकल एरिया नेटवर्क के साथ, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास क्या हो गया, अब हमारे पास क्या बचा, यहाँ पर राउटर बचा। राउटर भी क्या होती है, एक हमारी हार्डवेयर डिवाइस होती है, ठीक है, जिसको हम क्या करते हैं, इनकमिंग पैकेट, आपके पास जो कितने पैकेट्स का नेटवर्क, मतलब आपके पास जो चीज पहुँच रही है, तो इनकमिंग पैकेट के लिए इसको यूज किया जाता है, ठीक है। उसके बाद सिग्नल, सिग्नल तो पता ही आपको क्या होता है। तो ये हो गया बच्चे हमारे पास ये नेटवर्किंग डिवाइस है। ये मैंने आपसे डिस्कस नहीं की है क्योंकि ये भी आपके सिलेबस का हिस्सा नहीं थी, ठीक है, क्योंकि ओएसआई मॉडल आपके सिलेबस में नहीं था। लेकिन फिर भी ये क्वेश्चंस आपको पता होना चाहिए, क्या पता जेकेएसएसबी का दिमाग खराब हो, आपके से ये क्वेश्चन पूछ ले।
What is called as the management system? Management system of text को हम क्या बोलते हैं, जिसमें रेफरेंसेस जो हैं वेरियस टेक्स्ट को दिए जाते हैं, जिसमें हम एसोसिएशन उनके बीच में यहाँ पर क्रिएट करते हैं। तो ऑप्शन है आपके सामने desk text document, hyper text, text user, text application, text access. होगा जहाँ पे ऑप्शन है आपका हाइपर टेक्स्ट। क्या है? हाइपर टेक्स्ट। अब ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। Blue line under the text in MS Word, जो आप एमएस वर्ड में टाइपिंग करते हैं, ब्लू लाइन अगर आपके टेक्स्ट के आपने लिखनी थी स्पेलिंग, आपने लिखनी थी ओपन, ठीक है, आप लिख गए ओपन, ठीक है, इसके नीचे कुछ इस तरह की आपके पास एक ब्लू कलर की लाइन आएगी, तो वो क्या होगी? क्या इस तरह से होगी? नहीं होगी भाई। ये ओपन लिखा है, ये स्पेलिंग का एरर है, तो स्पेलिंग का एरर जब होता है उसके नीचे लगती है रेड लाइन। क्या लगती है? रेड लाइन में स्पेलिंग एरर होता है। अगर मुझे लिखना है I am going to Jammu, अगर मैंने इसको क्या लिख लिया, I am गो लिख लिया, I am गो लिख लिया, तो इस पूरी लाइन में क्या लग जाएगा बच्चे, क्या लग जाएगा? ब्लू लाइन लग जाएगी, ठीक है, ब्लू लाइन लग जाएगा, टेक्स्ट नीचे आपके गो के नीचे टेक्स्ट लग जाएगा ब्लू कलर का निशान, वो आपका, आपका ग्रामर मिस्टेक, आपका यहां पर सही आंसर होगा। आपको सॉफ्टवेयर का नाम बताना है, किसी भी हार्डवेयर कंपोनेंट का अगर आपके कंप्यूटर सिस्टम में हार्डवेयर कंप्यूटर को रन करवाना है, आपको उसके लिए क्या चाहिए होता है? Hardware driver, device driver, direct driver, device component driver, device disk. So guys हम वहां पे यूज करते हैं डिवाइस ड्राइवर आपके पास चाहिए, हार्डवेयर ड्राइवर नहीं चाहिए, बल्कि डिवाइस ड्राइवर आपके पास चाहिए जो इसको ड्राइव करेगा, जो आपके हार्डवेयर उसमें क्या करेगा, सिस्टम को चलाएगा। अभी यहाँ पे fifth generation high level language कौन सी नहीं है? सो गाइस अभी मैंने आपसे डिस्कस की कि फॉरट्रैन जो है बच्चे आपके पास क्या है, ये आपके पास third generation high level language है, और ये बाकी सारी हमारे पास क्या है, फिफ्थ जनरेशन की हाई लेवल लैंग्वेजेस हैं। बच्चे इस क्वेश्चन को अच्छे से समझना, ठीक है। अब यहां पर है क्या, which of the following is a column or set of columns in a table that can uniquely identify any database record without referring to any other data. ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है कि आपके कौन सा कॉलम होता है या सेट ऑफ कॉलम होता है आपके टेबल में जो यूनिकली आइडेंटिफाई करता है किसी भी डेटाबेस रिकॉर्ड को किसी दूसरे डेटा को रेफर किए हुए। तो सुपर की पहले आप जान लेते हैं थोड़ा थोड़ा इन, इन कीज के बारे में। सुपर की क्या होती है, या ये ग्रुप ऑफ की होती है या ये सिंगल की हो सकती है, ठीक है। एक रो को सुपर की एक टेबल में आपके टेबल में एक रो को आइडेंटिफाई करती है। उसके बाद कैंडिडेट की, कैंडिडेट की होती, होती क्या है, ये एक आपके पास सेट ऑफ एट्रीब्यूट होता है। क्या होता है? सेट ऑफ एट्रीब्यूट होता है जो क्या करता है, आइडेंटिफाई टपल्स को, ठीक है, यहां पे टपल्स को आइडेंटिफाई करता है आपके टेबल में, ठीक है। उसके बाद होती है बच्चे आपके पास प्राइमरी की।
उसके बाद क्या है, उसके बाद आपके पास यहाँ पर एक प्राइमरी की होती है। प्राइमरी की क्या होती है, ये कॉलम होता है या ग्रुप ऑफ कॉलम्स होता है, ठीक है, ये आपके टेबल में जो हर एक रो को, आपके टेबल में हर एक रो को आइडेंटिफाई करता है। उसके बाद बचे हैं हमारे पास यहाँ पर अल्टरनेट की। अल्टरनेट की क्या होती है, ये भी कॉलम होता है या ग्रुप ऑफ कॉलम्स होता है, जो यहाँ पर ये भी हर एक रो को प्राइमरी की अल्टरनेट की दोनों बिल्कुल सेम है, ठीक है। इसके बाद फॉरेन की क्या होती है बच्चे, फॉरेन की जो होती है हमारे पास यहाँ पर ये क्या करती है, क्रिएट करती है एक रिलेशनशिप, ठीक है, एक रिलेशनशिप क्रिएट करती है किसके बीच में है, दो टेबल्स के बीच में एक रिलेशनशिप क्रिएट करती है, दैट इज फॉरेन की। अब जो यहाँ पर इसका आंसर जो आएगा, आइडेंटिफाई करता है डेटाबेस रिकॉर्ड को, तो गाइस वो क्या करता है, कैंडिडेट की, इसका बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद बच्चे, बच्चे और दो कीज होती है हमारे पास, एक होती है हमारे पास कंपाउंड की, कंपाउंड की। अब बच्चे कंपाउंड की का काम क्या होता है, कंपाउंड की का जो काम होता है ये आपके किसी स्पेसिफिक रिकॉर्ड हो, किसको, कोई स्पेसिफिक अगर रिकॉर्ड है उसको आइडेंटिफाई करने का काम करती है, ठीक है। इसके बाद हमारे पास एक और की होती है जिसका नाम है हमारे पास कंपोजिट की, ठीक है, कंपोजिट की एंड सुरोगेट की, ठीक है, कंपोजिट की एंड सरोगेट की एक काम क्या करती हैं, ये हमारे पास दोनों आर्टिफिशियल कीज होती हैं, ठीक है, और हमारे को जो हमारा हर एक रिकॉर्ड जो होता है उसको आइडेंटिफाई करने में ये काम करते हैं। Composite key and, and, and surrogate, surrogate key दोनों बिल्कुल सेम कीज होती हैं। अब बच्चे अगला क्वेश्चन है आपके सामने, एजीपी एक स्लॉट होता है हमारे मदरबोर्ड के ऊपर जो एक डायरेक्ट कनेक्शन कार्ड के और मेमोरी के बीच में क्या करता है, प्रोवाइड करता है। अब यहाँ पे आपको एजीपी की फुल फॉर्म बतानी है, ठीक है। अब एजीपी की फुल फॉर्म क्या होती है गाइस, इसकी फुल फॉर्म होती है एक्सेलरेटेड, ठीक है, ए की फुल फॉर्म भी हो गई। उसके बाद जी की फुल फॉर्म ग्राफिक्स पोर्ट। अब यहां से आपने ढूंढ ली इसकी spelling, full form that is accelerated. अब ये गाइस होता क्या है, जो आपका वीडियो कार्ड होता है ना, ठीक है, आपका वीडियो कार्ड को बिल्कुल हमारे कंप्यूटर के साथ क्या करता है, अटैच करता है, that is AGP, accelerated graphics port. ऐसी फुल फॉर्म आपको बनाकर पूछी जाती है। अब ये क्वेश्चन है आपका, फ्लैश मेमोरी एक हमारे पास electro, electronic non volatile computer memory storage medium होता है फ्लैश मेमोरी, ठीक है। इनमें से कौन सी फ्लैश मेमोरी आपके पास यहां पर नहीं है, आंसर शो हो गया है, ठीक है, पेन ड्राइव, ठीक है, ये आपके पास फ्लैश मेमोरी नहीं है। अब in type of network topology, कौन सी नेटवर्क टोपोलॉजी में जितनी भी नोड हैं वो एक सिंगल हब के साथ एक केबल के जरिए कनेक्ट होती हैं। अब सिंगल हब, ये मेरे पास एक सिंगल, सिंगल हब है यहाँ पे, ठीक है, इसके साथ यहाँ पर ये जुड़ी रहेंगी इस तरह से, ठीक है, जितनी भी नोड्स होंगी इसके साथ यहाँ पर जुड़ी रहेंगी। तो किस तरह की शक्ल बना रहा है गाइज, यहाँ पर ये शक्ल बना रहा है यहाँ पे स्टार की तरह, तो स्टार के साथ ये बिल्कुल जुड़ी रहेंगे। तो आंसर है आपका बिल्कुल यहाँ पर स्टार टोपोलॉजी होगी। तो गाइज ट्री टोपोलॉजी आप समझ सकते हैं कि इस तरह के ट्री होगा, जैसे एक नोड आपकी यहाँ पर होगी, एक नोड आपकी यहाँ पर होगी, एक नोड आपकी यहाँ पर होगी, एक लेकिन बीच में सिंगल वायर होगी और यहाँ पर नोड आपकी अलग अलग वायर के साथ यहाँ पर जुड़ी होंगी। उसके बाद क्या होता है, मैश टोपोलॉजी में आपको समझाने की कोशिश करूंगा। A B C D, I think पिछली वीडियो में समझाया था मैंने। जब ए ऐसे होगा, इधर होगा, इधर भी होगा, इधर भी होगा, इधर भी होगा, इधर भी होगा, जब ये आपस में सारे जुड़े हुए रहेंगे तो बीच में आता है हमारे पास एक, एक बस टोपोलॉजी हमारे पास यहाँ पे, जो, जो यहाँ पर ये, ये वाला टोपोलॉजी है, इसमें क्या होता है गाइस, ये एक वायर है हमारे पास, तो एक बस हमारे पास यहाँ पर है, एक बस इसके ऊपर चल रही है, मतलब एक ऐसे, मतलब एक ही वायर में जब सारी ये कनेक्ट होंगी उसे हम बोलते हैं बस टोपोलॉजी। तो गाइस रिंग टोपोलॉजी से आप समझ सकते हैं रिंग टोपोलॉजी में क्या होता है। रिंग टोपोलॉजी में ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, इस तरह से एक ही वायर यहाँ पर आएगी, फिर यहाँ पर, फिर बच्चे यहाँ पर, फिर यहाँ पर, ठीक है। ये हो गई हमारी रिंग टोपोलॉजी। I think आपको ये समझ आ गया होगा। अब अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। What do we call the pictorial representation that uses predefined, यानी कि जो प्री डिफाइंड होती है, ये मैंने पीछे भी ये क्वेश्चन आपसे डिस्कस किया था, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर, अ, आपको पता ही होगा, फ्लो चार्ट है। मैंने बताया था कि जो प्री डिफाइंड तरह से हमारे पास यहाँ पर चार्ट बने रहते हैं, इस तरह से कोई भी चार्ट अगर आपने आप, आपने लगाना होगा, हिस्टोग्राम का लगाना होगा, ये अगर आपने कोई पाई चार्ट लगाना होगा, बार ग्राफ का चार्ट लगाना होगा, जो प्री डिफाइंड बच्चे यहाँ पर होता है उसे हम बोलते हैं फ्लो चार्ट, ठीक है। अब O M R, O M R क्या है, एक हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक मेथड है, ठीक है, जिससे हम किसी डॉक्यूमेंट को स्कैन करते हैं और रीड करते हैं डेटा को किसी मार्क्ड फील्ड से। अब यहाँ पे एम की फुल फॉर्म क्या होती है, ओ एम आर की फुल फॉर्म क्या होती है, M memory manager, machine, mark या, तो क्या करेंगे। अब ओ एम आर क्या है, ओ एम आर की फुल फॉर्म क्या होती है बच्चे, आपने पेपर तो ओ एम आर पे ही देना है, देना है कि नहीं देना है, ठीक है। तो अब ओ एम आर की फुल फॉर्म आप सबको आनी चाहिए कि नहीं आनी चाहिए, आनी चाहिए कि नहीं आनी चाहिए, ऑप्टिकल मार्क रीडर, ठीक है, ऑप्टिकल मार्क रीडर। इसमें क्या होता है, जो भी आपके डॉटेड जो होते हैं ना, इस तरह से आपके, आपके पास वन टू थ्री फोर के दिए होते हैं, आप पेपर में एक, एक मार्क करते हो ना, इसी को ही वो आपका देखता है कि आपने ठीक किया है मार्क या नहीं किया है, ऑप्टिकल मार्क रीडर, ठीक है। वीडियो का second and last question, which of the following shortcut key, इनमें से कौन सी वो शॉर्टकट की है जो आपके ओपन डॉक्यूमेंट जो होता है उसको सेव करती है। जैसे आप कंट्रोल प्लस एस प्रेस करते हैं ना, ठीक है, करते हैं ना, इसी तरह से बच्चे दूसरा काम कौन सी की करती है, शिफ्ट प्लस एफ सेवन, ये करती क्या है, थिएटर्स को ओपन करती है। शिफ्ट प्लस एफ थ्री करती क्या है, आपका जो टेक्स्ट केस होता है, जो सिलेक्टेड टेक्स्ट आपने किया है उसको चेंज करती है। शिफ्ट प्लस एफ ट्वेल्व बच्चे क्या करती है, ये भी सेव का काम करती है, ठीक है। कंट्रोल शिफ्ट एफ ट्वेल्व ये भी बच्चे सेव का काम करती है। दोनों सेव का काम करते हैं, इन दोनों का आंसर या थ्री हो सकता है या फोर, इनमें से एक आंसर इसका होगा। Control plus shift plus F six का काम क्या होता है, ठीक है, जो आपका यहाँ पे प्रीवियस ओपन डॉक्यूमेंट आपके विंडो में उसको ओपन करेगा, ठीक है गाइज। ये हो गया हमारा नाइनटी नाइन्थ क्वेश्चन, पांचों के बता, बारे में बता दिया आपको मैंने। अब है बच्चे हमारे वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, तो मैं चाहता हूं कि मैं आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल पावर पॉइंट पे ले जाकर मैं आपको ये क्वेश्चन दिखाना चाहता हूं, ठीक है गाइस। चलिए पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है हमारे पास, which of the following M S PowerPoint tab tab hold command related to the presence of slide like page setup and slide orientation. Slide orientation and page setup का कहां पर होता है, तो मैं आपको गाइस ले चलता हूं आपके हमारे एम एस पावर पॉइंट में, ठीक है। अब मैं यहाँ पे बच्चे पावर पॉइंट को ओपन कर रहा हूं, ठीक है। ये पावर पॉइंट को मैंने ओपन किया, लेकिन बच्चे यहाँ पर शो नहीं होगा, इसके लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, देखिए शो नहीं हो रहा, लेकिन मैं यहाँ पर जा रहा हूँ बच्चे डिज़ाइन में, ठीक है। देखिए यहाँ पर मैं, मैं जा रहा हूँ डिज़ाइन टैब में, तो देखिए यहाँ पर शो हो रहा है थोड़ा सा आपको ये, ये स्लाइड ओरिएंटेशन और साथ में यहाँ पर पेज सेटअप यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। थोड़ा मैंने इसको स्क्रीन को कम किया हुआ तभी आपको शो नहीं होगा, लेकिन बच्चे ये हमारे पास स्लाइड ओरिएंटेशन है। अगर मुझे इसका, इसका साइज देखो, ये पहले मुझे इतना साइज शो हो रहा है, ठीक है। स्लाइड शो में जाऊंगा तो मैं अगर इस तरह से करूंगा तो मेरा स्लाइड बिल्कुल छोटा सा शो होगा, बिल्कुल छोटा सा मेरा स्लाइड शो होगा। अगर मुझे स्लाइड को बड़ा करना है तो मुझे डिजाइन में जाके बच्चे पेज सेटअप करना होगा, पेज सेटअप में जाके मुझे थोड़ा सा पेज बड़ा करना होगा। अब देखिए बच्चे मेरा पेज स्लाइड शो में कितना बड़ा शो होगा वो मैं आपको दिखा दूं। यहाँ पर देखिए पूरा का पूरा पेज यहाँ पर शो हो रहा है हमारी स्लाइड शो में। तो बच्चे ये मैंने आपको यहाँ पर करके सामने दिखाया है, ठीक है। I hope कि आपका ये सारा डाउट यहाँ पे क्लियर होगा। इस क्वेश्चन को जो बच्चे आंसर है दैट इज योर डिजाइन, ठीक है। सो गाइज यहाँ पे वीडियो खत्म करेंगे यहाँ पे। Thank you, God bless you all. तो अगली वीडियो में बच्चे हम करने वाले हैं, ए, 51 से 100 तक आ जाओगे, ठीक है। 101 से हम 200, 150 तक कल क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद चौथी वीडियो आएगी, आपका क्वेश्चन खत्म। So guys thank you, any doubt अगर होगा तो आप कहीं पर मैसेज कर सकते हैं मुझे, ठीक है guys. Thank you, God bless you all, जय हिंद।